राम विबाद नहीं, राम संगाधान है, राम सिर्फ हमारे नहीं है, राम तो सब के हैं, राम बरतमान नहीं, सिर्फ बरतमानी नहीं, राम अनंत काल है साध्यों आज जिस तरह राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के इस आयोजन चे पूरा विश्व जुड़ा हुआ है उसमें राम की सर्व व्यापक्ता के दर्शन हो रहे है जैसा उत्सव भारत में हैं वैसा ही अनेक देशों में है आज आयोज्ध्या का यह उत्सव रामायण की उन्वैश्विक परंपराओं का भी उत्सव वना है राम लला की यह प्रतिष्ठा वसु धह उत्सव के बिचार की भी प्रतिष्ठा की ते साथ्यों आज आयोज्ध्या में केवल श्री राम के विग्रörtनता सेहा हुए है ये स्रीराम के रूप में साक्षात्व भारतिय संस्क्रिति के प्रती अटूट म्यांज की प्रान प्रतिष्ठा है यह साक्षात मांवे मुल्यों और शर्वच्य आधर्षों की भी प्रान प्रतिष्ठा है इन बुल्यों की इन आदर्शों की आवशक्ता आज संपूर्ण विश्व को है सर्वे भवन तु सुके जाए यह संकल्प हम सद्यों से दोहराते आए है अज उसी संकल्प को राम मंदिर के रूप में साक्षात आकार मेरा है यह मंदीर! मात्र एक देव मंदीर नहीं है यह भारत की द्रश्टी का भारत की दर्शन का भारत की दिगधर्शन का मंदीर है यह राम के रूप में राष्ट्र चेतना का मंदीर है राम भारत की आस्ता है राम भारत का आधार है राम भारत का विचार है राम भारत का विधान है राम भारत की चेतना है, राम भारत का चिंतन है, राम भारत की प्रतिष्टा है, राम भारत का प्रताब है, राम प्रभाव है, राम नेती भी है, राम नीती भी है, राम नित्यता भी है राम निरंतरता भी है राम विवु है विशद है राम व्यापक है विश्व है विश्वात्मा है और इसलिए जब राम की प्रतिष्ठा होती है तो उसका प्रभाव वर्षों या सताव्यों तक ही नहीं होता उसका प्रभाव हजारों वर्षों के लिए होता है महर्ची वालमिकी ने कहा है राज्यम दस सहस्त्रानी प्रप्य वर्षानी रागवा अर्थात राम दस हजार वर्षों के लिए राज्य पर पतिष्ठित हुए यानि हजारों वर्षों के लिए राम राज्य स्थापित हुआ जब त्रेता में राम आये थे तब हजारों वर्षों के लिए राम राज्य की स्थापना हुई थे हजारों वर्षों तक राम विश्व पत्व प्रदर्शन करते रहे थे और इसलिए मेरे प्यारे देश्वासियों आजयो द्यभूमी हम सभी से प्रतेग राम भक्त से प्रतेग भारतिय से कुछ सवाल कर रही है श्री राम का भव मंदिर तो बन गया अब आगे क्या सद्यों का इंतिजार तो खत्म हो गया अब आगे क्या आज के इस अउसर पर जो दैव जो दैव यह आत्माएं हमें आशिरवाद देने के लिए उपस्तित हुई हैं हमें देख रही हैं उन्हें क्या हम ऐसे ही विदा करेंगे नहीं कदापी नहीं आज मैं पूरे पवित्र मन से महसूस कर रहा हूं कि काल चक्र बदल रहा है यह सुकत संयोग है कि हमारी पीडी को एक काल जैपत के सिल्पकार के रुप में चुना गया है